हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे पिराना मछली के बारे में। तो piranha machli के बारे में जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलो दोस्तों, शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो बिना टाइम वेस्ट किए। तो दोस्तों, आपने piranha machli का नाम सुना ही होगा और कई लोगों ने piranha machli को देखा भी होगा। piranha machli दुनिया की सबसे खतरनाक मछली में से एक है। यह मछली दक्षिण अमेरिका की झील में रहती है। मछली छोटे से लेकर मध्यम लंबाई तक होती है। कुछ piranha machli उत्तर अमेरिका में गर्म झीलों में और बांग्लादेश के कप्ताई झीलों में पाई जाती है। ज़्यादा से ज़्यादा इन piranha machli की लंबाई दो फीट तक होती है। इन मछलियों को जीवित रहने के लिए गर्म पानी की ज़रूरत होती है। पानी का तापमान 12 डिग्री सेल्सियस से कम हो जाता है तो खाना पीना नहीं खाती। इन मछलियों का रंग पीले और नीले रंग की होती है और कुछ piranha मछलियाँ लाल और काले रंग की भी होती है। बहुत लोग तो ये सोचते हैं कि पिराना बहुत खतरनाक मछली है और एक बार कोई इनकी नदी या फिर झील में कूद गया तो मारकर छोड़ती है। ऐसा कहना कुछ हद तक ठीक है और कुछ हद तक ठीक नहीं है। piranha मछलियों में भी मांसाहार और शाकाहार प्रजातियां होती है। लाल रंग वाली piranha मछलियों सबसे आक्रामक और ख़तरनाक माना जाता है। लाल रंग के पिराना के साथ काले रंग वाली पिराना को भी बहुत खतरनाक माना जाता है। piranha मछलियाँ अक्सर झुंड में शिकार करती है ताकि वो बड़े शिकार को आसानी से पकड़ सके, पानी की गहराई से ले जाकर अपना भोजन बना सके। पिराना के जबड़े इतने मजबूत होते हैं कि 10 से 12 सेकंड के अंदर एक मनुष्य की पूरी उंगली को काट सकते हैं। piranha machli को खाना नहीं मिलता तो वो दूसरे पिराना को खाने लगते हैं, एक दूसरे से लड़कर खा जाते हैं। तो ये था हमारा आज का एपिसोड। उम्मीद है कि आप सबको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही मछली से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में उस बेल आइकन को भी दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट करें।